नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे विशेष कार्यक्रम Kal Chakra में और मैं हूं आपके साथ आरज़ू दुबे। आपके दिन भर का हाल समझेंगे कि आज आपका दिन कैसे होने वाला है Acharya Himanshu Upmanyu जी के माध्यम से। राधे राधे आचार्य जी।
राधे राधे आपको और हमारे सभी दर्शकों को राधे राधे। ईश्वर से प्रार्थना उनका दिन शुभ हो। मंगलम भगवान विष्णुर्मंगलम गरुड़ध्वजः मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनोहरि।
आचार्य जी, आज सबसे पहले हम आज की तिथि, नक्षत्र और अशुभ मुहूर्त के बारे में जानना चाहेंगे।
देखिए, आज दिनांक है 23/8/2022 और आज के दिन तिथि है एकादशी, प्रातः काल सात बजकर चार मिनट तक, और उसके पश्चात द्वादशी तिथि का आरंभ हो जाएगा, जो समस्त दिन रहने वाली है। और आज के दिन नक्षत्र है आर्द्रा नक्षत्र, जो ग्यारह बजकर चौवन मिनट तक रहने वाला है। और इसके पश्चात आज भगवान चंद्रमा जो है वो मिथुन राशि पर, बुध की राशि पर विचरण करने वाले हैं। और आज के दिन का जो अशुभ मुहूर्त है, जिस समय हमारे दर्शकों को कोई नया कार्य आरंभ करने से या कोई शुभ कार्य करने से बचना चाहिए, प्रथम अशुभ मुहूर्त है गुलिकाल। गुलिकाल है आज बारह बजकर तेईस मिनट से एक बजकर चौवन मिनट तक। और राहु काल जो है वो आज तीन बजकर पैंतीस मिनट से पांच बजकर पांच मिनट तक। ये आज के दिन के अशुभ समय है जो हमारे दर्शकों को कोई कार्य करने से बचना चाहिए।
अब आचार्य जी बात करेंगे आज के राशिफल के बारे में कि आज का दिन हमारे जातकों के लिए कैसा होने वाला है। पहले तीन राशियों के बारे में बात करेंगे हम, मेष, वृषभ और मिथुन राशि के बारे में।
जी, जैसा कि हम राशिफल के बारे में बात करने वाले हैं, आज मैं अपने समस्त बारह राशि के जातकों के लिए एक पहले ही एक चीज जो है मैं सूचित कर देना चाहूंगा, वह यह है कि आज के दिन जो हमारे बारह राशि के जातक हैं, आज का दिन ही उथल पुथल से भरा रहने वाला है। कुछ आज आपके जीवन में अरिष्ट और शुभ दोनों का ऐसा मिश्रण होने वाला है कि आप कहीं ना कहीं आज के दिन परेशान रह सकते हैं या मन में अशांत की स्थिति आप सभी के बन सकती है। तो आरंभ करते हैं मेष राशि से। मेष राशि के जो हमारे जातक हैं, आज का दिन उनका कल की जो शारीरिक उनकी दुर्बलता है, जैसा कि हम लोगों ने कल उनकी राशिफल में जाना था, उनकी कुछ शारीरिक समस्याएं थीं, आज भी वो उनसे कहीं ना कहीं परेशान रह सकते हैं, लेकिन समाज में जो उनको सम्मान मिला हुआ है आज के दिन वह उनका आगे बढ़ने वाला है। और उनको कहीं ना कहीं आज के दिन भय और चिंता के कारण कुछ ना कुछ समस्याएं जरूर रहने वाली हैं। उनके मन में भय होगा और मन में अपने भविष्य को लेकर चिंता। और उसके साथ ही अब चलते हैं अगली राशि वृषभ राशि की ओर। वृषभ राशि के जो जातक हैं, आज के दिन उनको धन से जुड़े हुए मामलों में अनेकानेक प्रकार की चिंताएं उत्पन्न होनी होती हुई दिखाई पड़ती हैं। लेकिन एक चीज जो है, आज वो जिस स्थान पर कार्य करते हैं, जहां भी वो कार्य करते हैं, किसी सरकारी ऑफिस में या किसी प्राइवेट ऑफिस में या उनका स्वयं का व्यापार है, उन्हें उनके पद से लाभ प्राप्त होगा। जिस भी पद पर वो आसीन हैं, मैं ये नहीं कह सकता हूं कि वो बहुत बड़े अधिकारी हैं या कोई किसी छोटे स्तर पर कर्मचारी हैं, लेकिन उनके पद से आज वो लाभ कमा सकते हैं। आज की ग्रह स्थिति उनके लिए बन रही है। अब चलते हैं मिथुन राशि के जातकों की ओर। मिथुन राशि के जो जातक हैं, आज के दिन उनका भाग्य आज भी उनका साथ देने वाला है। उनका भाग्य उनका साथ इतनी आसानी से छोड़ता हुआ नहीं दिखता है, लेकिन कहीं ना कहीं आज उन्हें स्थान का कष्ट होने वाला है। जिस स्थान पर वो हैं, वहां आपके आसपास के लोग या आपका कार्य आज के दिन आपके मन को प्रभावित कर सकता है। मिथुन राशि के जातक आज के दिन अपने स्थानीय समस्याओं से प्रभावित नजर आने वाले हैं।
अगली तीन राशि के बारे में बात करते हैं जो कि है कर्क, सिंह और कन्या राशि के बारे में हमारे जातकों को बताइए।
जी, सबसे पहले जानते हैं अगले क्रम में कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि के जो जातक हैं उनके जीवन में आज कुछ खुशियां आने वाली हैं, लेकिन वो खुशियां उनको धन का खर्च करने के बाद प्राप्त होंगी। अगर वो धन का खर्च यथास्थिति में नहीं करते हैं तो मैं ये कहना चाहूंगा उनको वो खुशियां नहीं प्राप्त होंगी। तो देखा जाए तो आज उन्हें धन का भी लाभ होगा और खुशियां भी प्राप्त होंगी, लेकिन उन्हें अपने असंतुलित व्यय पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है, अन्यथा वह अपने लिए खुद भी समस्याओं को मोल खरीद सकते हैं। और अब देखते हैं अगली राशि सिंह राशि।
सिंह राशि के बारे में।
सिंह राशि के जो जातक हैं, आज का दिन उनका किसी प्रकार की समस्या, वो समस्या ऐसी है कि आज उनका किसी से विवाद हो और मन में या आपके कार्य क्षेत्र में, परिवार में क्लेश की स्थिति उत्पन्न हो जाए। क्लेश कहा जाए तो आपका किसी से टकराव हो, ऐसा टकराव हो जो आपके दिन को असामान्य बना दे। और साथ ही अगर आप टकराव से अपने आप को बचाते हैं, एक सलाह है आज सिंह राशि के जातकों के लिए कि आप किसी से इतना मत जुड़िए कि आपका जुड़ाव आपके लिए समस्या का कारण बन जाए। वो समस्या आपके नुकसान के तौर पर भी हो सकती है और क्लेश के तौर पर भी हो सकती है। अब चलते हैं अगली राशि कन्या राशि के जातकों की ओर। कन्या राशि के जो जातक हैं, आज प्रातःकाल जगने के बाद उनका दिन असामान्य होने वाला है। असामान्य मैं इसलिए कहूंगा कि उनके कुछ कार्य उन्हें बनते हुए लगेंगे, लगेगा कि आज के दिन उनका ये मनोरथ पूरा हो जाएगा और वो सुबह से ही उस कार्य में अड़चने आनी आरंभ हो जाएंगी।
लेकिन जैसे जैसे दिन चढ़ता जाएगा, अगर उन्होंने कोई कार्य ठान रखा है तो जैसे जैसे दिन चढ़ता जाएगा उनका कार्य सफलता की ओर जाता जाएगा। तो उन्हें चाहिए कि दिन के ढलने का इंतजार करें अपने कार्यों को बनने के लिए। अगर वो ऐसा करते हैं तो शुभ कार्य आज के दिन उनके यहाँ संपादित हो सकते हैं। और हाँ, एक सलाह और, अगर कन्या राशि के जातक अपने प्रेम का इजहार करना चाहते हैं तो उन्हें आज के दिन सूर्य के अस्त होने का इंतजार करना चाहिए। अगर सूर्य का अस्त नहीं होता है तो उन्हें इससे बचना चाहिए, वरना इसके नुकसान हो सकते हैं।
चलिए अगली राशि की ओर बढ़ते हैं। अगली तीन राशि है हमारी तुला, वृश्चिक और धनु राशि के बारे में बताइए।
जी, तुला, वृश्चिक और धनु राशि के बारे में हम सबसे पहले जानते हैं तुला राशि के जातकों के बारे में। तुला राशि के जो जातक हैं, आज का दिन मुझे उनका किसी प्रकार से बहुत अच्छा नहीं दिखता है। मैंने क्या कहा, कल से आज का दिन उनका प्रभावित रहने वाला है। कल उन्होंने जो जो नुकसान अपने जीवन में पाए हैं वो आज भी उनके जीवन में प्रभावी रहने वाले हैं और वो उन नुकसानों से परेशान रहने वाले हैं। एक तो उनकी जो शारीरिक समस्या है वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है, उससे वो परेशान है। और आज के दिन एक जो सोने पे सुहागा है, उनके शत्रु उनके खिलाफ कई प्रकार की संरचनाएं करते हुए नजर आने वाले हैं। लेकिन ये शत्रु उनके प्रभावी होंगे दिन के ढलने, मतलब दिन के चढ़ने के साथ। जैसे ही दोपहर के एक बजते हैं, दो बजते हैं, तब उन्हें एहसास होगा कि उनके शत्रु उनके खिलाफ, मतलब जो जैसा मैंने कल कहा था कि उनके कर्मों का जो है उनको लाभ नहीं मिल, मिलने वाला है। तो आज उन्हें पता चल जाएगा कि उनके शत्रु उनके खिलाफ क्या षड्यंत्र कर रहे हैं। तो अब चलते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि की ओर। वृश्चिक राशि के जो जातक हैं उनका दिन मुझे अच्छा जाता हुआ दिखता है, लेकिन ये अच्छा तब जाने वाला है जब वो वाहन चलाते समय सावधानी रखते हैं या फिर किसी कार्य को करते समय सावधानी रखते हैं, अन्यथा उनके साथ कोई दुर्घटना घटित हो ऐसे योग बन रहे हैं। और अगर वो दुर्घटना से बच जाते हैं तो निश्चित ही वृश्चिक राशि के जातकों को आज के दिन सुख की प्राप्ति होने वाली है। वो सुख कई प्रकार से हो सकता है। और अब चलते हैं हमारी अगली राशि धनु राशि की ओर।
धनु राशि की।
धनु राशि के जो जातक हैं, आज के दिन उनका जो दिन है वो मिश्रित दिन व्यतीत होने वाला है। उनको थोड़ा सा सुख मिलेगा, थोड़ा सा प्रेम मिलेगा, थोड़ा सा मतलब जो है कष्ट मिलेगा। कुछ अपने उन्हें प्रेम देंगे तो कुछ अपने ही उनके उन्हें कष्ट भी पहुंचाने वाले हैं। आज का दिन उनके लिए मिला जुला व्यतीत होने वाला है। उनको कुछ धन का जो है लाभ भी होगा और कुछ धन का नुकसान भी होगा। इन दोनों ही परिस्थितियों के लिए आज के दिन उनको तैयार रहना चाहिए। जैसा कि मैंने कहा था आज अस्त व्यस्त दिन है, तो वो उसका प्रभाव धनुराशि पर अधिक देखने को मिलेगा।
आखिरी तीन राशियों के बारे में बात करते हैं जो कि है मकर, कुंभ और मीन राशि के बारे में बताइए कि आज का दिन उनके लिए कैसा जाने वाला है।
देखिए, मकर, कुंभ और मीन, तो इस क्रम में मकर राशि के बारे में हम लोग बात करते हैं। मकर राशि के जो जातक हैं उनके साथ में आज के दिन कुछ अनिश्चित घटना उनके साथ घटने वाली है। उनका शरीर तो उनका साथ देगा, लेकिन उनका मन आज के दिन उनका साथ नहीं देने वाला है। अगर आपका शरीर सुखी है तो कहते हैं आप सुखी हैं, लेकिन अगर मन दुखी है तो आप दुखी भी हैं, क्योंकि मन का दुख ज्यादा बड़ा दुख होता है शारीरिक दुख से। अगर आप कितने भी स्वस्थ हों और आपका शरीर आपका साथ ना दे तो आप जो है कुछ भी कर नहीं पाते हैं शारीरिक तौर पर। अगर मन साथ ना दे तो मानसिक तौर पर। तो आज की मानसिक स्थिति मुझे मकर राशि के जातकों के लिए अच्छी बनती हुई नहीं दिखती है। मन में उनके कोई दुख और किसी से वियोग, आज आपके दिन किसी से आपका बिछड़ाव हो सकता है, किसी अपने से या किसी मित्र से आप बिछड़ सकते हैं। अब चलते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि के जो जातक हैं, आज के दिन उनके रोग उन्हें परेशान करने वाले हैं, लेकिन आज उनका जो परिवार है, उनके रोग में, उनके इलाज में उनका समर्थन करने वाला है, उन्हें सहयोग देने वाला है, और साथ ही किसी भी बड़े से बड़े मसले पे आज का दिन उनका परिवार उनका साथ देगा और उन्हें आगे लेकर जाएगा। कुंभ राशि के जातकों को चाहिए कि आज के दिन वे अपने परिवार के साथ समय व्यतीत करें, निश्चित ही वे अपनी सभी समस्याओं पर विजय पालेंगे। अगर उनका परिवार उनके साथ है तो उन्हें सफलता मिलने से कोई नहीं रोक सकता। अंतिम राशि मीन राशि के बारे में बात करते हैं।
मीन राशि।
जी, मीन राशि के जो जातक हैं, आज के दिन उन्हें मन में भय और साथ ही धन की कुछ मिलीजुली समस्याएं रहने वाली हैं। धन का जो उनके साथ में जो धन की समस्या है वो उनके अनिश्चित खर्च के कारण है। वो अपने पैसे को खर्च करने में इस प्रकार की अनियमितता बरतते हैं कि उन्हें जो है धन की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। मीन राशि के जातकों को चाहिए कि आज के दिन वो अपने खर्च करने वाले धन पर नियंत्रण रखें, अन्यथा उन्हें समस्या से कोई भी बचा नहीं सकता है। तो उन्हें चाहिए कि वो प्रयोग करें और धन खर्च पर नियंत्रण रखें, जिससे उनकी आधी समस्याएं कम हो जाएंगी।
राशिफल की बात हो गई आचार्य जी, अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि अभिजीत मुहूर्त क्या है। साथ ही आप ये बताइए कि ऐसा कौन सा मुहूर्त होता है जिसमें हम शुभ कार्य कर सकते हैं।
जी देखिए, दिन में वैसे तो कई मुहूर्त होते हैं। स्थिर लग्न में हमें जो है किसी कार्य का आरंभ करना चाहिए जिससे हमें दीर्घ काल तक लाभ मिलता रहे, लेकिन स्थिर लग्न जो होती हैं कई बार कई अशुभ मुहूर्तों से या कई अशुभ, अशुभ कालों से ग्रसित हो जाती हैं। लेकिन दिन में जो अभिजीत मुहूर्त होता है वो किसी अशुभ काल से ग्रसित नहीं होता, और जिस दिन अभिजीत मुहूर्त के समय कोई अशुभ काल आ जाए उस दिन अभिजीत मुहूर्त होता ही नहीं है। तो आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से बारह बजकर पचास मिनट तक रहने वाला है।
और अभिजित मुहूर्त ही वो समय है जब हमारे दर्शक कोई कार्य आरंभ कर सकते हैं, क्योंकि देखिए भादों का महीना है। वैसे तो कहा जाता है भादों में भगवान कृष्ण का भी जन्म हुआ और गणेश जी, गणेश चतुर्थी इत्यादि जो है व्रत और उत्सव पड़ते हैं जब आप निर्विघ्नता अपने कार्यों को कर सकते हैं। लेकिन अभिजित मुहूर्त तो प्राय ही भगवान हरिनारायण को प्रिय है और आप उसमें कोई भी कार्य संपादित कर सकते हैं।
आज के लिए Kal Chakra में बस इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ, आपके दिन भर के राशियों के हाल के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत, रखिएगा अपना ख्याल। आचार्य जी राधे राधे, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए।
राधे राधे।
नमस्कार।